Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Lecture four CUET maths 2024 के सैम्पल पेपर में आपका स्वागत है और हमारे यहाँ पर चल रहे हैं इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम सैम्पल पेपर की। गाइस, इसके पहले हमने ए, कुछ क्वेश्चंस कल के सैम्पल पेपर में कर लिए थे और कुछ ए, कुछ क्वेश्चन जो बच गए हैं आज हम उनको करने जा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, कल हमने यहाँ तक अपना सैम्पल पेपर कर लिया था, आपको याद होगा। ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन था। Let the point one one P n minus three zero one be the equidistant from the plane this, then the value of P आपको यहाँ पर पूछी गई थी, ठीक है ना। तो इसको हमने कल कंप्लीट कर लिया था। इसके बाद के क्वेश्चन में आज चलते हैं। ये देखिए, ये रहा आपका question, the equation of the plane which is parallel to this and whose distance from the point one two three is one. देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, ठीक है। तो the equation of the plane which is parallel to the plane x minus two y plus two z equals to five and which and distance from the point one two three is one. इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए एक प्लेन है आपके पास में, ये आपके पास गिवन प्लेन है, सपोज कर लो ये आपके पास में प्लेन है, ओके, और आपके पास एक एक्सटर्नल पॉइंट है one two three, one two three से डिस्टेंस आपकी कितनी दी गई है वन। तो करना क्या करेगा, डिस्टेंस का फॉर्मूला लगा के उसको वन से इक्वेट कर दो। So this is the distance formula, कितना होता है, A x one plus B y one plus C Z one plus C plus D, जो भी होता है फार्मूला, है ना। तो क्या कह रहा है, which is parallel to the plane. तो पैरेलल प्लेन अपना जो मेन प्लेन है उसके पैरेलल प्लेन ये वाला प्लेन होगा, x plus two y plus two z plus lambda. अब पैरेलल प्लेन की डिस्टेंस वन है तो इसकी डिस्टेंस हमने वन इक्वेट कर दी, तो सॉल्व करने पर कितना आ गया अपने चार और छः दस, है ना। ऊपर कितना बन गया अपने पास में छः, अच्छा छः छः एक सात, सात में से चार गए थ्री, तो lambda plus three equal to कितना आ गया, थ्री आ गया है। तो मॉड हटेगा तो दो साइन आएंगे, नेगेटिव और पॉजिटिव, तो lambda plus three equal to plus three, lambda plus three equal to minus three, okay. और लैम्डा की वैल्यू दो आ गई, जीरो और से माइनस सिक्स, तो दो आंसर हमारे पास आएंगे, एक तो जीरो वाला और एक माइनस सिक्स वाला। तो देखिए जीरो यदि मैं पुट करता हूँ तो आंसर क्या आता है, x minus two y plus two z equal to zero, this is our first equation. और अगर माइनस सिक्स पुट करता हूँ तो x minus two y plus two z minus six equal to zero, ये बन जाएगा हमारा सेकेंड इक्वेशन। सो गाइज इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। ओके, करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, option number six, x minus two y plus two z equal to six. Done.